हेलो फ्रेंड्स आज हम बहुत ही बहुत ही थोड़े वैसों में घर डेकोरेट करना सीखेंगे तो आज मैं आपको वाल हैंगिंग कहलो या पेस्टिंग कहलो कुछ यूनीक फ्लार्ज और डेकोरेशन का समान बनाना सिखांगे ठीक है लेट स्टाटे जादू तो यह आप बन चाट यह ट्वेंट वाला ठीक चाट आप लेकर इसको बना सकते हैं चलो बनाना सिखते हैं इस फॉर बिगनर्स जैसे यह बड़ा चार्ट था इनको इक को डिवाइट करने के लिए पार्ट में काटने के लिए बड़ेसे में फोल्ड करते हैं इन आपको एक सामने क्रीज या एक सीम्पल चीधी लाइन डिख जाती है तो आप उसकी हैल्फ से सीieso जज़ती चलाने नहीं आती या रहते हैं तो जब लाइन बन जाती तो उस लिरन को फोल वाकुर्ण में काट होए अब इससे हमें फिर से दो एकन पार्ट में कार दम अम लわか optimistic ग्रते हैं चलो अ यत और फिर हाफ पार्ट को हमने जब ऐसे फोल्ड किया तो इसे कटिंग कर लिए देखिए यह फोर कटिंग होगी पहले हम इतना करेंगे अब इसको भी कट करेंगे और फिर हम आगे आपको पताते हैं कैसे यह डेकोरेशन बनेंगी जो हमने बनाई है फिर जो हमने यह शीट जाती है देखो इक्वल पार्ट में जाती है और उसके बाद हम इसको जिग-जैक में इसली फोल्ड कर पाते हैं यह थिक होता है यह थिक पेपर हम इसले लेते हैं क्योंकि लॉंग टम चलता है अगर जैसे मैं इसकी बात करूं यह 10 रुपीज वाला चार्ट है बहुत जाएगा तो यह मतलब सिर्फ वन टाइम के लिए और अगर आप चाहते हैं उसको काफी महीनेयों तक लगा रहे तो यह थिक पेपर जो 20 रुपीज का आता है तो इस पे हमें लाइन्स मतलब इसको फोल्ड करने में दिक्कत होती है इसे हम इसको इस तरह करते हैं ताकि एक् फोल्ड में पकड़े यहां से देखिए ऐसे वह नमस्तर इसको आप इसको इस त्रीकर ने बढ़ेंगे आपको आत्साथी हुआ अगर आप तीन करता है तो यह प्रोपर सिक्व हो जाते हैं आप विगार फोन अपर दिखाते हुए कैसे यह देखिए वान तू थरी फोर तो आप इन सब को ऐसे प्लोज मिलाकर से स्टेपलर कर लेंगे तो यह जो थिक वाला देखो यह जो है यह लाइट है विल्कुल ऐसा यह थोड़ा थीक पेपर है तो यह ज्यादा स्ट्रोंग चलेगा बस इन सब को भी ऐसी निहां स्टेपलर करके यह हमारा त्यार हो जाएगा तो लेट्सिट आपको आज की एक्टिविटी अच्छी लगी हो क्योंकि देखो तो एंड सेविंग है साथ में इजी टू मेक है और साथ में लो बजट है इसमें आप क्या कर सकते हो जैसे बन गया है अगर आप इसे वाइट पर बनाते हो तो आप किसी भी कलर में अपने हार हैंड जिप करके ऐसे स्प्रिंकल कर दोगे इस पर चड़क दोगे तो भी तब तक आप मेरा वेट कीजिए अगली बार पी मिलेंगे तब तक लिए बाई